ये है मिथुन चक्रवर्ती का नया वाला घर और उनका ओपीस जहां पे वो रहते हैं अपने परिवार के साथ और अपना पुरा काम काजना यही से सम्हालते हैं खाया ही है जहां पर बहुत ही खुशूरत तरीके से उन्होंने अपने घर को बनाया है लेकिन आज किस वीडियो में हम आपको जिस घर को दिखाने जा रहे हैं यही पर उनका ओपीस भी है और घर भी है जहां पर उनके लड़के रहते हैं और मिथुन चक्रवर्ती यहां पर अकसर आया जाया करते हैं, वो भी रहते हैं, लेकिन वो मलाड वाले में भी रहते हैं, यहां पर भी आते हैं, मतलब उनका आना जाना लगा रहता है, लेकिन जो उनके बेटे हैं, वो यहीं पर रहते हैं, क्योंकि ओपीस है, और ओपीस में काम रहता है, तो आज कि इस वीडि क्या है तो आपको सब कुछ बताऊंगा दिखाऊंगा भी तो आप लोग इस वीडियो में पूरा लाच तक बने रहेगा तो जब मैंने मिथुन चक्रवर्थी का मलाड वाला घर दिखाया था तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि यह कैसा घर है मतलब उनको वह घर नहीं आया लेकिन भाई साब उसमें अंदर न सारी फैसलिटी मौजूद थी लेकिन आज जिस घर को दिखाने वाला हो जिसमें मिथुन चक्रवर्थी जी रहते हैं अपने परिवार के साथ वो घर भाई साहब काफी कमाल का है और इतना सुंदर है ना कि आप देखोगे तो कहोगी कि हाँ भाई साब ये किसी अक्तर का घर है आपको तो पता है कि किसी भी अक्तर का मुंबई में एक घर नहीं है लेकिन चली आज देखते हैं कि मिथुन दाका जो डिस्को डांसर के नाम से जाने जाते हैं उनका घर मुंबई में कैसा है जहां पी वो अपने परिवा अभी हम आ चुके हैं मुंबई के वो सिवारा इलाके में जहां पे न मिथुन चक्रवर्ती का नया वाला घर है और ओपिस है जहां पे वो अपने परिवार के साथ अक्सर रहते हैं और मड आइलेंड वाले बंगले पे भी जाते हैं लेकिन यहां भी रहते हैं देखिए गाड मिथुन चक्रवर्ती जी के हैं जिसमें से सबसे पर फ्लोर पे उनका ओफिसरू नीचे पूरी फैमली रहती है जब उनको सांती चाहिए होती है अपने पालतु जानवरों के साथ वो घूमना चाहते हैं तब वो अक्सर मड आइलेंड वाले बंगले पे जाया करते हैं अग ये न आउट गेट है इनके इस बिल्डिंग का और इस बिल्डिंग का नाम है अगरवाल गोल्डेन जो की मुंबई के ओ सिवारा में इस्थित है दोस्तों ये एड्रेस हम लोगोंने बहुत जादा ढोड़ने के बाद निकाला है और मैंने यहां पर गाड से पूछा भी है तो उसने यह जानकारी दी है कि हाँ ये मिथुन्दा का नया वाला घर है काफी पूराना ही है लेकिन अभी इसमें अपना ओपिस भी इन्होंने खोल लिया है तो सोचिए जो भी ये काम करते हैं उनके बेटे और मिथुन्दा वो इसी बिल्डिंग से करते हैं मतलब अपने ओपिस से करते हैं और उनका परिवार भी यही पर रहता है मैं आपको बताना चाओंगा कि मिथुन्द चक्रवर्ती जी का न मुंबई में तीन जगह पे घर है एक बांदरा में है एक ओसीवारा में है और एक मड आइलेंड में है अभी हम आपको इनके बाइगरोफी के बा बताने वाले हैं तो देखिए काफी ज़्यादा ग्रीनरी भी है ओसीवारा इलाके में काफी ज़्यादा पेड़ पोधे हैं और यह जो इलाका है पूरा काम काजवाला इलाका है मतलब की इतना तगड़ा तगड़ा ओफीस है इधर कि आपको तो यहाँ वीडियो में दिख फाई दहिरा होगा यह पीछे का ओट गेट है और यह इसी रास्ते से एंट्री होती है आप लोग देख सकते हैं यही यह के बील्डिंग का बेन गेट है जहां से यह लोग अंदर जाते हैं और काफी लगजरी बिल्डिंग है यार यार काज़ पूरा लगाया। चारो और काफी खुबसूरत भी लग रही है मैं थोड़ा सा जूम करके आपो दिखाना चाहूंगा उसी रास्ते से वो लोग भी अंदर जाते हैं तो यही ये विल्डिंग है इस विल्डिंग का नाम है अगरवाल गोल्डेन और सबसेट टॉप फ्लोर पे उनका ओफीस है उसके नीचे वो लोग परिवार के साथ रहते हैं तो बहुत सारे लोग यहाँ पे जब मैं मड आइलेंड वाले उनके बंगले का वीडियो बनाया था तो लोग कह रहते ऐसी जगह पे रहते हैं बहुत साथ उसमे न सारी फैसलिटी मौझूद है वहाँ पर ऐसी ऐसी चीज़े हैं कि जो बड़े बड़े लोगों के घर में होती है तो बाहर से आप ऐसा अंदाजा मत लगा लिजे कि बाहर से इतना खराब है तो अंदर से भी खराब होगा ऐसा नहीं है बाहर साब अंदर क्या लगजरी वाली फीलिंग आती है न मैं आपको क्या बताओ तो यह जो आप लोग बिल्डिंग देख रहे हैं इससी बिल्डिंग में उनका नया वाला घर और ओपीस है मित्धुन दागा सबसे पहले दोस्तों आपको हम बता दे इनकी पतनी का नाम है योगिता बाली और इनके तीन बेटे है और एक बेटी है बेटों का नाम है महाच्य चक्रवर्ती उसमें चक्रवर्ती और नमासी चक्रवर्ती और इनकी बेटी का नाम है दिसानी चक्रवर्ती इनकी जो बेटी है न वो कैली सोर्दिया में भी पढ़ती है लेकिन अपने परिवार के साथ जब मुंबई आती है तो इसी घर में रहती है यानि पूरी फैमली यहाँ पर रहती है और मड आइलेंड वाले बंगले पर भी रहती है दोस्तों आपको बता दें जब एक दुबले पतले और सावले रंग का ब्यक्ति बॉलीवूड इंडेस्ट्री में आया था तब सायध ही किसी ने सोचा था कि यही बंदा एक दिन बॉलीवूड की फिल्मों का इस्टार बन जाएगा जो अपनी जिंदगी में 450 से भी अधिक फिल्में करेगा मिथुन चक्रवर्ती को प्यार से मिथुन दा भी कहा जाता है इनका वास्तविक नाम यानि असली नाम गौरांग चक्रवर्ती है और इन्हें इंडियन फिल्म आवार्ड प्राप्त हो चुका है इनकी सबसे पहली फिल्म साल 1976 में आई थी और इन्हें अप अपनी फिल्मों में एक्शन सीन काफी अच्छे तरीके से कर लेते हैं यह मोनार्क ग्रूप के मालिक भी है जो हास्पीटैलिटी की फिल्ड में काब करती है इसको यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा जूम करके देखिए आपर लिखा है अग्रवाल गोल्डेन औ आपको दिखा रहा हूं कि आसपास का नजारा यहाँ पर कैसा है ताकि आपको अगर यहाँ पर वीडियो बनारे आते हैं तो आपको समहल करारा पड़ेगा और यहाँ गाट से परमीशन लेकर ही आप लोग वीडियो बनाईएगा नहीं तो आपके लिए दिक्कत हो सकती है मैं पहले ही बता दे रहा हूं इनका एडमीशन इसकूल में पढ़ने के लिए करवा दिया गया इसकूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद मिथुन चक्रवर्ती ने कोलकाता में इस थीद इसकाटिक्स चर्च कॉलेज में एडमीशन लिया और यहाँ से इन्होंने कमेश्ट्री के सबजेक्ट में अपनी इसकूल में पढ़ाई करने के बाद यह पूरे सहर चले गए जहाँ पर उन्होंने फिल्म एंड टेलिवीजन इस्ट्रीट ऑफ इंडिया से एक्टिंग के गुड़ सीखें आपको बता दें के पिता जी का नाम बसंतो कुमार चक्रवर्ती और माता जी का नाम सांती रानी दोनों लोग आपस में साधी करना चाते थे लेकिन साधी नहीं हो पाई साल 1976 ही वह साल था जब इन्हें पहली बार फिल्मों में काम करने का मौका मिला। का ही जादू है कि उनमें से अधिकतर फिल्में सूपर दूपर हिट सावित होई है। को जोईन कर लिया था लेकिन फिर इन्हों ने 2021 में 7 मार्च के दिन प्रधान मंतिल नरेंद्र मोदी जी की उपस्थिती में बीजेपी पार्टी जोईन कर लिया है और अभी भी ये बीजेपी की तरफ से राजनीती करते है। पूरी दुनिया भर में डिस्को डांसर के तहट जानने जाने वाले मिथुन चक्रवर्ती ने एक्टिंग की फिल्ड में तो काफी नाम और पैसा कमाया ही है। साथ ही उन्होंने बिजनस भी किया है। बता दे कि बर्तमान के समय में मिथुन चक्रवर्ती भले ही फिल्मों में कम दिखाई देते हैं। लेकिन इनका नाम अभी भी देश के अमीर अभिनेताओं की लिष्ट में सामिल किया जाता है। इनके पास करीब 300 करोण रुपे से अधिकी समपत्ती है। आपको यह भी बता दे कि मिथुन चक्रवर्ती ही मोनार्क ग्रूफ आफ होटल के मालिक भी है। इनके कई बड़े-बड़े होटल हमारे भारत देश के कई बड़े-बड़े सहरों में है। जिसमें मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई जैसे सहर सामिल है। इनके पास उटी में एक 5-star होटल भी है। इसी के साथ मैसूर और दच्छिड भारत के कई राज्यों में इनके पास काफी महंगे होटल मौजूद है। इस प्रकार एक्टिंग के अलावा एडवाटाइजमेंट के साथ ही साथ इनकी कमाई होटल के जरिये भी होती है। मिथुन चक्रवर्ती, टीबी, सीरियल के कई सारे सोक में जज्ज के रूप में भी काम करते हुए नजर आते रहते हैं। इसी दसक के आज पास में मिथुन चक्रवर्ती का नाम बॉलीवुट के टाफ हीरो में और स्रीदेवी का नाम बॉलीवुट की टाफ हीरोईन में लिया जाता था। इन दोनों को एक साथ गुरू पिक्चर में काम करने का मौका मिला और इसी पिक्चर में काम करने के दर्मियान इन दोनों के बीच अच्छी दोस्ती भी हो गई यही पर मिथुन चक्रवर्ती के कार कलेक्शन की बात करें तो इनके पास BMW की 7 सीरीज और यहाँ पर रेंज रोवर और ओडी कार भी सामिल है और इनके पास करीब कई सारे अभी भी कुत्ते इन्होंने पाल रखे है जो Mud Island वाला बंगला है वहाँ पर और कई सारी पक्षियों को भी यह वहाँ पर पाल के रखे हुए है तो देख सकते हैं यह जो मैं आपको बिल्डिंग दिखा रहा हूँ इसी बिल्डिंग में इनका घ वीडियो देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल प्रिंज के ब्लोक्स को सब्सक्राइब कर दीजेगा ताकि आप हर एक एक अच्छी जगहों का वीडियो देखते रहें तो जल्द ही मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिन जैभारत